हीं ओप्रेंड्स देखें आज मैट्र Twice स्टार्ट करने जा रही हैं टो हम अपनी नदे भी मैट्रिक्स होती क्या है मैट्रिक्स हमारे लिए को यह अगर मारे पास डाटा है । उसको ंधिंग जो हम पैटन फोलो करते हैं उसको हम क्या कहते हैं बैक्ट्रिक्स जैसे कि माल लीजिए हमारे पास सपोस कीज़े दो लड़के हैं शाम और सेम ठीक है दो लड़के हैं और उनके पास माल लीजिए पैन, पैंसिल और नोटबुक हमने माल लिए कि शाम है उसके पास 2 पैन है एक पैनसिल है और ती्मesar इसके पास 2 पैन है ,5 पैनसिल है और ती नोटबुक riteम अगर हम इस डाटा को बताने लगे तो हम अमारे लिए बहतलएं हो जाएगा कि हम यह बताया अलग अलग लग से calor इस तरह से डाटा को बताना थोड़ा देंथी पड़ता है तो मैथमेटीशन से सोचा किस को में पैटरन में लिख देंगा इस पैटरन को हम ऐसे लिख सकते हैं कि अब हम इस चाल इस तरह से लिख देंगे तो इसलिए मैट्रिक्स को से अब्सक्री तॉ कोई भी आखाना पास दाटा है तो क्या उसको शिस्टमेटिक वे लिख सकेंगे अब जो यह horizontal line है, यहाँ बर जो first बाली horizontal line है, यह किसको denote कर लिया है? शाम को, ठेकं़? यह कर लिया denote शाम को, और जो यह second horizontal line है, यह किसको denote कर लिया है? सहीआ को, इसी तरह जो यह first हमारे पास column दिख रही है, यह जो vertical है, इसको क्या कहते हैं? इसी तरह से कोई भी डाटा होगा तो उसको ऐसे लिख सकते हैं सब्पोज किजिए मैंने इसके अंदर एक रो और एड़ कर दी हूँ मतलब कि अगर माल लो एक और हम एड़ कर दे कोई दिनेश हमारे पास और दिनेश के पास सिर्फ नोट बुख है फिफ्टी ना तो उसके पास पैरने हैं और ना ही पैज से लिए तो हम उसको फिर आसे लिए देंगे 2 1 3 2 4 10 और 0050 ठीक है ऐसे लिख सकते हैं यह सुरू लिए इसको ऐसे लिखें ऐसे भी लिख सकते हैं 2 1 3 2 4 10 और 0050 ठीक है यहां पर हम इनको लिख देंगे कि यह हमारे पास शाम है यह सही हम है और इह नेश को दिनेश को दिनोट टर रहे हैं यह पैन को यह पैंसिल को और यह नोट भूक को ठीक है अब जो याहामारे पास कुछ रो हमारे पास प्राइब इक रहे है Пिश तो वर्टिकल साती है और कुछ खुरीगंते हां तो यह जो हमें hourly रीज़Еंटल लाइन्स बिख रहे हैं इनको हम कहते है रोस शा battery MON और जो वर्टिकल लैन्स है, इनको हम बोलते हैं कोलम्स इस और डीकल magazन्स कोलम्स तो जैसे कि यहां पर हमें दीख रहें कि अमारे पास first row है इसको उम क्या कहेंगे, this is row first इसको में क्या कहेंगे, row second और इसको हम कहेंगे, row third ठीक है, और इसी तरह इनको और इसको थर्ड कोलम, ठीक है, this is column 1, column 2, column 3, ठीक है, I hope आपको समझ में आज़ा होगा, कि जो horizontal lines हैं, उनको हम क्या गएंगे रोज, और series में चलेंगे, first वाली को first row बोलेंगे, second, फिर third, इसी तरह vertical lines उनको हम क्या गेते हैं, columns, this is first column, this is second and this is third column, ठीक है, उसके बाद देखिए यह हमारे पास की basic definition of matrix, अब उसके बाद कुछ उसकी types आती हैं, कि matrix कितने type की होती हैं, कैसे कैसे हम देख सकते हैं, आप एक डू एक्जम्बल होगे जिए, जैसे कि हम यह ले लखे हैं, one, two, three, ठीक है, इसके अंदर देखिए, सिर्फ एक original line है, तो इस का अंदर सिर्फ एक row है, इसमें हम क्या कहेंगे, row कितनी है, one, ठीक है, column देखे कितनी है, vertical lines कितनी है, एक, दो, three, तो columns कितनी होगी है, हमारे पास, three, ठीक है, तो यहां से में क्या बता चलिए, कि row, column हम कैसे count कर सकते हैं, जैसे कि अगर मैं इसको ऐसे लिख दू, one, two, three, तो यहां पर हमारे प एक, तो यहां से मारे पास क्या आगया, column, one, ठीक है, ऐसे यह तो कितने भी example ले सकते हैं, आप ट्राइ कर सकते हैं, कि row कितनी है, उसके अंदर column कितनी है, जैसे कि अगर मैंने simple a के लिखी है, इसके अंदर a की horizontal है, a की vertical है, तो इसके अंदर row b, और column b, ठीक है, डूंद क्य उसके बाद आता है, order, order, order का मतलब क्या होता है, वैसे order का मेंन काम ही होता है, कि वह हमें यह बताए कि इसकंदर कितनी rows हैं, और कितनी columns हैं, ठीक है, हमारे पास कोई भी matrix होगी, जैसे कि यह ली लीजीजे, one, two, three, four, five, six, ठीक है, अब order है, उसको हम ऐसे लिखते हैं, m cross n, multiply का सिंबल होता है, वैसे है, लेकिन हमें multiply कभी करने नहीं होती, क्योंकि जो m हो कि इसको denote करता है row को, और जो n हो कि इसको denote करता है, column को, ठीक है, और हमेशा जो भी matrix होगी, उसका order हम यहाँ पे लिखते हैं, उसके नीचे, अभी इस जैसे कि यह matrix लिखे हमने, इसके अंदर कितनी rows है, दो, एक यह row है, और एक यह row है, ठीक है, दो rows होगी, तो हमें कैसे लिखने है, देखो, m cross n, पहले नॉमबर भी क्याएगा, रोज कितनी है, कितनी rows है, इसके अंदर, 2, तो पहले हम लिख देंगे 2, फिर पीच में cross ह इसके अंदर elements कितनी है, जैसे 2 multiply 3 करेंगे तो 6, इसके अंदर total 6 elements है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है, multiply हमें कभी नहीं करनी, यह सिर्फ हम यह बताएगा, कि इसके अंदर 2 तो row है, और 3 column है, ठीक है, जैसे कि हम और example भी ले सकते हैं, यहाँ पर आप 1, 2, 3, 4, ऐसे लिख दिया हमने इसके अंदर एक ही row है, ठीक है, तो एक row हो गई, column कितनी है, 1, 2, 3, 4, तो 4 column, इसको हम वर्टिकल में लिखेंगे, तो ऐसे हो जाएगा, 1, 2, 3, 4, ठीक है, तो देखें, इसके अंदर rows कितनी होगे, 1, 2, 3, 4, 4 rows हैं इसके अंदर, और column कितनी है, एक ही है, तो column बना होगी, एसे हम order लिख सकते हैं, अभी मैंने वह single one लिखा गा, इसको कैसे लिखेंगे, इसके अंदर, एक ही row है, एक ही column है, ठीक है, तो one cross one, ऐसे बन जाएगा, ठीक है, तो ऐसे हम order लिख सकते हैं, आपर, किसी का भी, उसके बार, अब आएंगे हैं, मारे पास types of matrix, सबसे पहले द row और column, देखिए, row matrix कौन से होते हैं, नाम से ही पता चल रहा है, जिसमें में सर्फ row दिखें, मतलब कि जिसके अंदर row क्या हो, one हो, column कितनी भी हो, कोई मतलब नहीं है, सिर्फ row एक ही होनी चाहिए, ठीक है, जैसे कि हम यहाँ पर, ऐसे लिख सकते हैं, one, two, three, four, एक चीज़ ओर ध्यान रखिएगा, जब भी हम matrix लिखेंगे, तो बीच में आपने कुछ comma, dot, कुछ नहीं लगाना, ऐसे कुछ नहीं लिखना, सिर्फ इनको बस एक बीच में gap देखेंगे, ऐसे लिखना आपने, ठीक है, अभी यह जो हमने matrix लिख है, इसके अंदर क्या है, एक ही row है, one row, column कितनी है, four, तो यह matrix कैसी होगी हमारे पास, row matrix, हमें सिर्फ किस पर focus करना है, row पे, row कितनी होनी, जी यह one, column कितनी भी हो, column one हो, सिर्फ कितनी हो, कोई मतलब निया में, ठीक है, अभी जैसे कि यह लिया था, हमने one, one cross one की दी, इसके अंदर row तो one ही है, तो यह matrix भी हमारे पास कैसी होगी, row matrix, ठीक है, और भी ले सकते हम, यह ले लीजिए, one cross three ही है, ठीक है, तो यह भी हमारे पास कैसी होगी, row matrix होगी, ह में क्या होना चीए, सिर्फ column one होना चीए, row से कोई मतलब होना है, तो क्या होना चीए, इसके अंदर, column matrix, column one हो, ठीक है, जो से कि इस type की मिलेगी, हमें देखने हो, a, b, c, ठीक है, इसके अंदर तीन elements है, इसके अंदर column एक है, row कितनी है, three, तो three cross one की होगी, ठीक है, ठीक है इसी तरह हम यहीं ले सकते हैं, यह वाली, अगर आपने ऐसी लिख दिया कि इसके अंदर एक ही row है, अगर एक ही column है, हमें सिर्फ column check करनी है, तो this is column matrix, ठीक है, आप ऐसी भी लिख सकते हैं, और भी लिख सकते हैं, बहुत सारी, one, two, three, four, five, ठीक है, तो यह हमारे पास कैसे ह जाएगी इसके अंदर कितनी row है, five, और column कितनी है, one, तो यह जो matrix है हमारे पास कैसे हो गई, column matrix, यहां से एक question और निकल क्याता है, एक ऐसी matrix बताएगे, जो column matrix भी और row matrix भी है, मतलो कि जिसके अंदर row भी one है, और column भी one है, तो वो matrix इस type क्योंगी है, ठीक है, एक ऐसी matrix, ज और column भी one है, ठीक है, ऐसे भी कोशन आ जाता है कहीं बाद, उसके बाद देखिए, अब है rectangle matrix और square matrix, square, देखिए, rectangle नाम से ही पता चोलता है, rectangle जैसे दिखने में दिखेंगे, ठीक है, rectangle का हिंदी में मतलब क्या होता है, आयप, इस type की दिखने में मिले, ठीक है, अभी देखिए, जैसे की rectangle है, rectangle हमारे पास की type को होता है, ऐसे, मतलब कि जिसकी length और breadth इक्वल ना हो, main मतलब यही होता हमारे पास, length is not equal to breadth, वो हमारे पास कैसी होगी, rectangle, अईसे तरह यहाँ पर, यहाँ पर देखो, जब हमारे पास matrix ऐसी दिखने में मिले गया में, तो हम उसको क्या कह देएंगे, this is rectangular matrix, इसका मतलब जिसमें, इसमें तो क्या लेते थे हम, length और breadth इक्वल नहीं होनी चीए, अब यहाँ पर कैसी होगा हमारे पास, जो हमारे पास row है, और जो column है, वो कभी equal ना हो, तो rows is not equal to columns, तो जब rows और column इक्वल नहीं होंगी, तो अब हम उमेशा क्या कह देएंगे, this is rectangular matrix, जैसे कि हम यह ले सकते हैं, यह, यह जो matrix लिए हम ने, इसके अंदर देखिए, दो तो row हैं, और तीन column हैं, जब यह और यह equal ना हो, तो हमेशा कैसी बनेगे, rectangular matrix, मतलब कि इसके अंदर row तो दो होगी, column तीन होगी, इसका मतलब यहाँ पर यह equal नहीं है, तो इस matrix को हम क्या कहेंगे, this is rectangular matrix, जिसमें यह equal होगे, this is not a rectangular matrix, उसको हम इसके अंदर consider करेंगे, square matrix के अंदर, जिसके अंदर rows is equal to column होजाने हैं, जिसमें rows और column equal नहीं है, this is rectangular matrix, और भी ले सकते हैं, यहाँ पर ले लिजिए, A, B, C, D, E, T, इसके अंदर, तीन rows हैं, दो columns हैं, तो यह matrix भी हमारे पास कैसी होगी, और भी, rectangular matrix, अभी अपने rows matrix और column matrix भी पड़ी थी, rows matrix कैसी थी, 1, 2, 3, 4, 5, ऐसे, जिसके अंदर एक ही row हो, बलब 1 into 5, ऐसे थी, इसमें भी देखिए, 1 और 5 इक्वल नहीं है, इसका मतलब rows तो कितनी हैं, 1, columns कितनी है, 5, तो यह भी कैसी होगी, rectangular matrix, column matrix भी ऐसे ही, 1, 2, 3, 4, ठीक है, यह कैसे बन जाएगी, 4 cross 1, तो यहां पर हमारे पास क्या हो जाएगा, जो rows है, वो तो 4 है, और जो columns है, वो 1 है, इसका मतलब 4 और 1 इक्वल नहीं है, तो यहां से यह matrix भी कैसी होगी, यह हमारे पास rectangular matrix, कई बार question यह आ जाता है, कि क्या हर एक row और column matrix rectangular matrix होगी, कोशन लिए जेत्यों मैं, is every row और column, matrix is rectangular, rectangular, यह question है, क्या अगर हम कोई भी row matrix और column matrix ले, वो हमेशा rectangular matrix होगी, तो यह possible नहीं है, क्योंकि एक matrix हमारे पास ऐसी थी, यह वाली, यह matrix हमारे पास row matrix भी थी, column matrix भी थी, अभी अभी पढ़ा हमने, इसके अंदर देखे, row भी बन है, column भी बन है, लेकिन फिर भी रेक्टैंगुलर नहीं है, रेक्टैंगुलर कैसे नहीं है, क्योंकि इसके अंदर rows भी और columns से भी equal है, तो यह matrix हमारे पास कैसी हो गई, जो row भी है, और column भी है, और, रेक्टैंगुलर नहीं है, ठीक है, तो इस टाइप से हमारे पास example दिया हुज सकते हैं, तो आपको कोशन में ध्यान डखना है, कि जरूरी है कि हर एक row column भी रेक्टैंगुलर यो, कुछ-कुछ हो सकते हैं, सिर्फ इसको छोड़ कर, अगर उसका order 1 x 1 नहीं है, ठीक है, तो हमारे पास rectangular होगी, otherwise वो नहीं, तो वो rectangular नहीं होगी, otherwise वो rectangular हो जागी, ठीक है, उसके बाद square matrix देखिए, अभी square matrix में ने बताया, जिसके अंदर rows और columns equal हो, ठीक है, अभी ये rows और columns equal होंगी, इसका मतलब m x n है, उसके अंदर n is equal to n होना चाहिए, जो भी हमारा order था, उसमें rows और columns और columns भी equal होनी चाहिए, जैसे कि आमने अभी अभी matrix लिखी थी ये, इसके अंदर एक ही row है, एक ही column है, this is square matrix, ठीक है, ओफ order 1, कितना order है, 1, पास इसके अंदर दो ही row है, दो ही column है, 3 x 3 के भी लिख सकते हैं, ऐसे कुछ भी नमबर लिख लिख लिजिए इसके अंदर, ठीक है, तो हमारे पास हो जाएगी 3 x 3 हैगी, तो इस type के जो गी हमारे पास matrix है, उनको हम क्या रहते हैं, square matrix, ठीक है, मेरे पकस किस पर होना चाहिए, rows और columns equal हो, ठीक है, यह होना चाहिए, तो यह आपर देखिए, जो row matrix थे और column matrix थी, अगर उन में 1 और 1, दुन्नों चीज़ 1 हो जाए, row भी 1 हो जाए, column भी 1 हो जाए, तो ही वो क्या बनेगी, square matrix, अगर rows और columns में, दुन्नों को value 1 नहीं है, तो वो कभी भी square नहीं बन सकती है, अभी जो मैंने कोशन लिखा था, उसमें पिछे रेक्टेंगलर दिखा था, अगर रेक्टेंगलर की जगे में square लिख दूँ, तो महाँ पर हर एक जो row और column matrix है, वो हर बान तो square matrix नहीं बनेगी, क्योंकि सिर्फ ये type की बनेगी, इसके अलावा अगर हमने ये वाली ये वाली ले ली तो वो कभी भी square matrix नहीं बनेगी, ठीक है, तो हम हर एक पर बात नहीं कर सकते, आपको ये ध्यान रखना है कि महाँ पर every लिखा हुआ है, या one लिखा हुआ है, ठीक है, कोशन में ये ध् लिख दिया, तो no answer आएगा, क्योंकि हर एक तो नहीं हो रही, सिर्फ ये वाली तो rectangle बनेगी और ये वाली square बनेगी, ठीक है, तो every लिख दिया तो ना rectangle आएगा, ना square आएगा, अगर उसने one लिख दिया, ठीक है, at least one लिख सकता है, या one लिख सकता है, तो हो जाएगा, क्य इसी तरह यहां पर देखिए, ये वाली हमारी row matrix है, इसका मलब एक row matrix पैसे मिल गई, जो कि इसमें है, square matrix में, इसी तरह कोलम में, कोलम में भी एक matrix, तो हमें ऐसी जरूर मिलेगी, जो क्या होगी, rectangular matrix, और इसी तरह देखिए, ये वाली matrix है, जो ये हमारे पास कैसी है, column matrix है, तो ये भी हमारे पास कैसी हो गई, square matrix, जब उसमें one लिख दिया, तो yes कर देंगे, जब उसमें everyone लिख दिया, हर एक matrix, तो हम no लिखेंगे, क्योंकि हर एक नहीं मिलेगी, इसके लिए ये डिसकार्ट हो जाएगा, और इसके लिए ये डिसकार्ट हो जाएगा, तो ये चीज स्क्वेर मेट्रिक्स पर बात करेंगे जादो तक क्योंकि mostly questions square matrix पही आती है, तो देखिए, अब square matrix की types है, diagonal matrix, diagonal matrix क्या होती है, diagonal नाम से ही पता चल रहा है, जैसे कि हम कोई भी figure बनाते हैं, अगर हम rectangle बना ले, या square बना ले, ऐसे, तो हम rectangle कैसे निगालते हैं उसका, या तो ये वाला, या फिर ये वाला, है ना, इसी तरह इसमें, ये हमारे पास कैसे होते हैं, diagonal, इनको हम हिंदी में वि अब देखिए, जब matrix है, उसके अंदर diagonal कौन सा मनने चाहेगा, matrix में सिर्फ एक diagonal होता है, और figure में बहुत साइ diagonal होता है, तो matrix में हमने सिर्फ कौन सा diagonal मानना है, ये वाला, जब हम उपर वाले कोर्डर से, नीचे वाले कोर्डर पहेंगे, तो कोई भी matrix होगी, इस type की, हमेश जब भी diagonal matrix पढ़ेंगे, सबसे पहले, main condition क्या होनी चीए, वो होनी चीए, square matrix, अगर वो square matrix नहीं है, तो कभी भी हम diagonal की बात नहीं करेंगे, always discard कर देना उस option को, ठीक है, तो मतलब कि अगर हमारे पा square matrix नहीं देर रखी, तो हम उसका diagonal नहीं निकाल सकते है, अब idea लगाईए, जैसे कि हमने example लिख लिया, यह matrix है हमारे पास, यह हमारे पास square matrix नहीं है, क्योंकि यह rectangle है, क्योंकि इसके अंदर row और column equal नहीं है, ठीक है, इधर देखिए, अगर मैं यहाँ पर इस corner को इस corner से मिलाने की कोशिश करूं, तो इसको मैं अगर इस से मिला हूं, तो यह ऐसे जा सार्ट हो रही है, यहाँ पर कभी भी ऐसे बीच में, क्रोस करके नहीं जाना चाहिए, हमेशा क्या होना चाहिए, दो elements के बीच में से line ना जाए, elements में से ही cross हो गे जाने चाहिए, ठीक है, वही matrix के लिए diagonal होता है, जैसे कि अभी square में लेंगे, A, B, C, D, इसमें तो diagonal दीख अगर हमने 3 प्रोस 3 में ले लिया, यह ले लिया, इसमें जो diagonal हो वो ऐसे होगा, मतलब कि इसकी lines में हमेशा क्या ना चाहिए, element ना चाहिए, हर एक row का, हर एक column का, अब जब मैंने इसको इससे मिलाया था, तो इसमें second column का कुछ नहीं आया, ठीक है, ना तो देखो इसमें फ इसमें first column का आगया और third column का आगया, जो second वाली column है, इसका कोई element नहीं आया, तो यह हमारे पास diagonal कभी नहीं बनेगा, ठीक है, इसमें first row का भी आगया, first column का भी आगया, second row का भी आगया, second row का भी आगया, second column का भी आगया, इसी तरह इसमें, यहाँ पर first column, यह second column, यह third column, में कीवा होने चीए हमारे पास गॉलमबसी है अब देखी डाइगनल मेत्रिक्स होती कोनीची है दियागनल नाव शही पता चलाए उसके उन्दर शिर्फ डियागनल के ऐलेंट्स हो बक्की सारे 0 जो है तो डियागनल के ऐलेंट्स का सो रेचिए 9-0 बक्की सारे 0 जो है जो है इसे कि हम लेट लेट ली अब ये जो डाइगनल के ऐलिमेट्स हैं, ये कैसे हमारे non zero हैं, बाकि सारे zero हो, ये हमारे पास कैसे हो गई, डाइगनल मेट्रिक्स, और लेकिता हैं, one two three ले लिए, यह मैट्रिक्स भी हमारे पास कैसी हो गई डाइगनल मैट्रिक्स इसमें भी जो डाइगनल क्या लिमेट्स हो वो कैसे है नौन जिरो बाकी सारे जीरो ने चाहिए यह कम पत्सरी है यहाँ पर अगर आप एक जीरो लेलो तो भी काम चुल जाएगा मेन बात क्या है सारे जीरो ना हो कम से कम एक नौन जीरो बचना चाहिए मेन कंडिशन क्या है नो टोल जीरो का मतलब क्यों होता है सभी जीरो ना हो कम से कम एक नौन जीरो पक्का होना चाहिए अगर मैं यहाँ पर भी नौन जीरो ले लो तो भी यह कैसी हो गई डाइगनल मेंक्स है वो सारे 0 नहीं है सारे 0 नहीं होनी चीए एक तॉन जिरो मिला है न देवो तो यह कैसी होगी डियाग्नल मेंट्रिक्स ठीक है आगे देखिए स्केलर मेंट्रिक्स स्केलर मेंट्रिक्स कि जो डियाग्नल मेत्रिक्स होनी चीए और में उसके साथ दूसरी चीज подоб और डाइगनल एलिमेंट्स और एक्वल तो सारे डाइगनल के ऐलिमेंट्स कैसे होने चीए इक्वल होने चीए है जैसे कि हम ने यह ले लिया डाइगनल मेंट्रिक्स क्या करती है डाइगनल के सारे एलिमेंट्स और ना हो बाकी सारे जिरो होने चीए यहाँ पर देखिए बाकी सारे जिरो है तो यह ले ले सकते हैं यह, यह हमने मेट्रिक्स ली, 3 फ्रोस 3 गी, बाकी सारे ऐलिमेंट्स जीरो हैं, डाइगनल को छोड़कर, डाइगनल वारे सारे ऐलिमेंट्स पर क्या नंबर है, ए, कुछ भी हो सकते हैं, सेम होना चाहिए वो, अगर हमने माइनस ली ली हो, तो भी, तो यह हमारे पास कैसी हो इजीज पी होना चाहिए, इस चीज का मुझा होगा, इस चीज का मुझा होगा, स्केललर मैट्रिक्स, कि यह भी, यह भी, और तीसे चीज क्या होगी, ओल डाइगनल ऐलिमेंट्स बाकी की जाए, तो फ्रोस 1, 1, सारे डाइगनल के ऐलिमेंट्स वन होने चाहिए में बात क्या है सिर्फ डाइगनल के ऐलिमेंट्स सारे बाकी सारे जिरू हो उसको हम क्या कहते है आइडेंटिटिमेंटेक्स जैसे कि ये ठीक है इसमें डाइगनल के ऐलिमेंट्स क्या है बाकी सारे जिरू है इसी तरह इसको लेख लीजे, इसमें diagonal के elements कैसी है हमारे पास, 1 है, बाक्की सारे 0, इसको भी ले सकते हो, यह भी कैसी identity matrix है, 1 order कि यही है, diagonal इसका यही है, क्योंकि इसके अंदर एक ही है, ठीक है, तो यह हमारे पास diagonal element हो गया, वो क्या होना चाहिए, 1, अगर यहाँ पर कोई A सकेटी डू, तो वो scale-nair matrix बन जाएगे, of order 1, diagonal matrix दिये है, क्योंकि diagonal के सारे element कैसी होना चाहिए, 90, तो यहाँ पर diagonal के जो element है, 90, तो यह diagonal matrix होगी, यहाँ पर क्या होना चाहिए, 1, तो यह identity matrix, identity matrix most important होती है, इसके बहुत सारे result आएंगे, अभी आगगे मैं next वीडियो में अगर इसके रिचे ऐसे लिखा में गया है, 2, 3, कुछ भी ऐसे, इसका अगर बता हूँ, उसका order है, जैसे यह 2 x 2 की थी, तो इसको में गया से लिख देंगे, I2, 2 order की है, इसको हम क्या से लिख देंगे, I3, this is 3 x 3 की matrix of identity matrix, इसको क्या से लिख देंगे, I1, 1 order की है, तो इस हमारी बत सारी matrix है, आप आज यह कर लिजेगा, जो हमारी बचगी matrix हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, इनके जितने भी questions आप solve कर लेना, आप अपनी तरफ से practice करके देख सकते हैं कि कौन से matrix diagonal है, scalar है, क्या है, क्या नहीं, अलग-अलग types आप questions बना के देख सकते हैं, कोई वीडियों तो आप मेरेको कमेंट बोक्स में लिखके बता देना, नेक्स्ट वीडियों कल करेंगे, थेंक्यू